पाट का शीर्षक है एक की दो की दो बहने थी एक का नाम था एक केस वाली और दूसरी का नाम था दोन केस वाली दोनों बहने अपने अम्मा और बाबा के साथ एक छोटे से घर में रहती थी एक केस वाली का एक ही बाल था इसलिए सब उसे एक की बुलाते थे दोन केस वाली बड़ी घमंडी थी उसके दो बाल थे इसलिए सब उसे दोक्की बुलाते थे अम्मा सोचती थी के दोक्की जैसी सुन्दर लड़की तो दुनिया में है ही नहीं और बाबा उनको सोचने की फुरसती कहां काम में जो उल्जे रहते थे दोक्की हमेशा अपनी बहन पर रौब जमाती रहती एक दिन एक की घने जंगल में गई चलते चलते वह घने जंगल के बीच आप पहुची चारों तरफ सन्नाटा था अच्छानक उसने एक आवास सुनी पानी मुझे प्यास लगी है कोई पानी पिला दो एक की रुकी और उसने चारों तरफ घूम कर देखा वहां तो कोई नहीं था फिर उसने देखा सूखी मुर्जाई हुई मेहंदी की एक जाड़ी जिसके पत्ते सरसरा रहे थे पास में ही पानी की धारा बह रही थी एक की ने चुल्लू में पानी भर कर एक बार दो बार कई बार जाड़ी के उपर डाला मेहंदी की जाड़ी बोली धन्यवाद एक्की मैं तुमारी ये मदद याद रखूँगी एक्की आगे बढ़ गई फिर अचानक सन्नाटे में उसे एक और आवास सुनाई दी मुझे फूक लगी है कोई मुझे खाना खिला दो एक्की ने देखा कि एक मरियल सी गाए पेड से बंधी होई थी एक्की ने घास फूस इकठी की और गाए को खिला दी उसके बाद उसने गाए के गले में बंधी रसी को खोल दिया धन्यवाद एकी मैं तुम्हारी ये मदद हमेशा याद रखूंगी गाए ने कहा एक्की अब चलते चलते ठक गई थी उसे गर्मी भी लग रही थी उसे समझ नहीं आ रहा था कि अब वो क्या करे कहां जाए तभी उसे दूर एक जोंपड़ी दिखाए दी एक की दोड़ कर जोंपड़ी तक गई और आवाज लगाई कोई है एक बूढ़ी अम्मा ने दर्वाजा खुला बूढ़ी अम्मा ने कहा आहाँ आ गई मेरी बच्ची मैं तुम्हारी ही राह देख रही थी आओ अंदर आजाओ एक की हैरान हो गई और चुपचाप जोंपड़ी में आ गई जोंपड़ी में आकर उसे बहुत अच्छा लगा बूढ़ी अम्मा ने कहा आहो बेटी तुम्हारे लिए नहाने का पानी तयार है पहले अच्छी तरह से दे लगाओ और उसके बाद नहालो फिर हम खाना खाएंगे एक्की ने शर्माते हुए कहा नहीं नहीं अम्मा ने पुछकार कर कहा अरे नहीं क्या जैसा मैं कहती हूं फैसा करो जी एक्की ने बुढ़ी अम्मा की बात मान ली पिर पता है क्या हुआ एक्की ने जैसी ही अपने सिर से तॉलिया हटाया तो उसने पाया क्ये उसके सिर पर एक नहीं परन्तु बहुत सारे बाल थे एक्की इतनी खुश हुई के वो खाना खाई ही नहीं सकी बस बार बार वो बुढ़ी अम्मा का धन्यवाद ही करती रही बुढ़ी अम्मा ने मुस्कुराते हुए कहा आप तुम घर जाओ बेटी और हमेशा खुश रहो एक्की के तो जैसे पंक ही निकलाए वो सरपट घर की तरफ दोड़ चली रास्ते में उसे गाए ने मीठा मीठा दूध दिया और जाडी ने हाथों पर रचाने के लिए मेहंदी दी घर पहुचकर एक्की ने सारी कहानी सुनाई दोख्की कहानी सुनते ही सीधे जंगल की तरफ भागी दोख्की इतना तेज भाग रही थी के ना उसने प्यासी ज़ाडी और ना ही भूखी गाए की पुकार सुनी वो तो धर धलाती हुई जोपड़ी में घुस गई और बूढ़ी अम्मा को हुकम दिया मेरे लिए नहाने का पानी तयार करो हाँ, आओ, मैं तुम्हारी ही रार देख रही थी पानी तयार है, नहालो बूढ़ी अम्मा ने दोख्की से कहा जटपट नहने के बाद जैसे ही दोख्की ने तॉलिया सिर से हटाया उसकी तो चीख निकल गए दोख्की के दो ही तो बाल थे और वे भी जड़ गए थे रोते रोते दोख्की घर की तरफ चलने लगी रास्ते में उसे गाए ने सींग मारा और मेहंदी की ज़ाड़ी ने काटे चुब हो दिये मगर अब दोख्की अपना सबक सीख चुकी थी इसके बाद एक की दो की अपने अमा बाबा के साथ खुशी खुशी रहने लगी है अगर आप ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो देखना चाहती है तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब शियर और नाइक करना ना भूले अपना ना जाबा हो अगर ऑगा की अच्छी अच्छी अच्छी